International consortium of investigative journalist यानी आईसीआईजे के पेंडोरा पेपर्स के खुलासे ने खलबली मचा दी है। पेंडोरा पेपर्स मामले में दिग्गज बिजनेसमैन अनिल अंबानी और मशहूर क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर की पत्नी और ससुर का नाम सामने आने के बाद हड़कंप मच गया है। अनिल अंबानी अकेले ऐसे बिजनेसमैन नहीं हैं जिन्होंने खुद को दिवालिया घोषित किया और विदेश में संपत्ति बना रखी है। उनके अलावा इस रिपोर्ट में नीरव मोदी की बहन और किरण मजूमदार शो के पति जैसे लोग शामिल हैं। चौदह कंपनियों के लाखों लीक दस्तावेजों से खुलासा हुआ है कि दुनिया भर के राजनेताओं, अरबपतियों और अन्य मशहूर हस्तियों ने किस तरह धन बचाने और जमा करने के लिए टैक्स पनाहगाहों का इस्तेमाल किया है। उनतीस हजार कंपनियों और ट्रस्ट का पता चला है जिन्हें विदेशों में बनाया गया है। आईसीआईजे ने एक करोड़ उन्नीस लाख से अधिक गोपनीय फाइलों का आकलन किया और डेढ़ सौ समाचार आउटलेट्स के 600 से अधिक पत्रकारों की एक टीम का नेतृत्व किया, जिन्होंने दो साल तक गहन जांच की। पेंडोरा पेपर्स मीडिया जगत के 600 से ज्यादा पत्रकारों की वित्तीय सेवाओं से एक करोड़ उन्नीस लाख दस्तावेजों की जांच पर आधारित है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर काम करने वाले व्यवसायी कहते हैं कि उन्हें अपने वित्तीय मामलों के संचालन के लिए अपतटीय यानी ऑफ शोर कंपनियों की जरूरत है। आईसीआईजे का कहना है कि ये राजनीतिक रूप से सही नहीं है। अपतटीय कंपनियों का उपयोग अवैध कामों के लिए किया जाता है।